गोली तो चल गई लेकिन बेगुस तराय नहीं बलकि करनाल में सप्रा के कारकरम में करनाल में जैसे ही सपना चौधरी रिंग में उतरी दर्शकों के बीच हल्चुले बढ़ गई सपना के फैन सपना के दुदार के लिए पागल से हो गई एक और सपना ने अपना जलवा बिखेरा तो दूसरी और सपना के फैन बेकाबू से हो गई भीड ने सपना को घेर लिया सपना भी असहज हो गई और इसके अलावा उनके साथ मौजूद लोग भी घबरा गई इस बीच आई गोली चुलने की आवाज सपना चौधरी के भाई ने बेकाबू भीड को कंट्रोल करने के लिए हवाई फाइरिंग की भीड पर काबू पा लिया गया लेकिन पॉलिस की नजरों में सपना के भाई आगे जिन्होंने हवाई फाइरिंग की थी पॉलिस ने सपना के भाई से पूछताज की और फिरों ने छोड़ दिया गया सपना चौधरी के कारेकरम में भीड का बेकाबू हो जाना कोई नई बात नहीं है एक दुन पहरे बिहार के बेगू सराय में भीड बेकाबू सी हो गई थी और सपना के स्टेज पर आते ही दर्शक भी स्टेज पर चड़ने लगे थी और फिर धगतर जैसे हालात हो गई थी